नमस्कार, ShiWaliQ ऑनलाइन क्लासेस में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम जिस विषय के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है विश्व का सर्वोच्च पुरस्कार। तो पहला सवाल यही है कि विश्व का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? वो है आपका नोबेल पुरस्कार। नोबेल पुरस्कार से संबंधित जो भी सवाल प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं हम उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये नोबेल पुरस्कार जो कि विश्व का सर्वोच्च पुरस्कार है वो किसकी स्मृति में दिया जाता है? तो ये दिया जाता है आपका अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल की। इनका जन्म 1833 में हुआ था और अठारह सौ छियानवे में इनकी मृत्यु हुई थी और ये रहने वाले थे आपके स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम, जो यूरोपियन कंट्री है, यानी कि नॉर्थ यूरोपियन कंट्री है स्वीडन, और वहाँ की राजधानी स्टॉकहोम। देखिए, अल्फ्रेड नोबेल जो है वो एक chemist, inventor, engineer, businessman, philanthropist, philanthropist कह, कहते हैं आपका, जो जनहित के लिए काम करता है, जो लोकोपकारक होता है, चैरिटी के काम जो करता है। तो ये थे मेन जो है ये आपके केमिस्ट और इन्वेंटर थे और इनके नाम 355 पेटेंट्स थे, यानी कि 355 आविष्कार किए गए थे अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा। पर इन्हें जो याद रखा गया वो रखा गया इनके आविष्कार डायनामाइट के कारण, जिसका आविष्कार इन्होंने किया था अठारह में। यही कारण बना कि Nobel prize पुरस्कार शुरू किए गए। क्यों? देखिए, अल्फ्रेड नोबेल जो है वो जिस फैमिली से बिलोंग करते थे वो जो उनका जो फैमिली बिजनेस था वो था माइनिंग का और मिलिट्री इक्विपमेंट का। तो एक अच्छे कॉज के लिए उन्होंने डायनामाइट की खोज की थी या आविष्कार किया था, लेकिन एक फ्रेंच पत्रकार द्वारा जब उन्हें मौत का सौदागर कहा गया तो वो बात उन्हें ठीक नहीं लगी और उन्होंने अपनी संपत्ति का एक काफ़ी बड़ा हिस्सा एक ट्रस्ट के लिए सुरक्षित रखा, जिसके पैसे के ब्याज से उन लोगों को सम्मानित करना चाहते थे वो, तो जिनका काम मानव जाति के लिए कल्याणकारी हो। तो उनकी जो विल थी, उनकी प्रॉपर्टी में उन्होंने एक बड़ा हिस्सा उस ट्रस्ट के लिए सुरक्षित रखा और अठारह सौ छियानवे में उनकी मौत के बाद फिर नोबेल पुरस्कार शुरू किए गए। तो जो नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी वो हुई थी आपकी 1901 में।
नोबेल पुरस्कार हर साल दिए जाते हैं। अक्टूबर के लगभग, अक्टूबर नवंबर के लगभग इसकी घोषणा हो जाती है नोबेल पुरस्कार विजेताओं की और 10 दिसंबर को नोबेल पुरस्कार विजेताओं को नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। देखिए 10 दिसंबर को क्यों दिया जाता है? क्योंकि 10 दिसंबर अठारह में अल्फ्रेड नोबेल की मृत्यु हुई थी। तो काफ़ी ज़रूरी सवाल है सभी के सभी। नोबेल पुरस्कार किसकी स्मृति में दिया जाता है? अल्फ्रेड नोबेल की। कहाँ के रहने वाले थे? स्वीडन, स्टॉकहोम के। और आविष्कार, आपको कहा जाता है कि डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? अल्फ्रेड नोबेल ने। एक सवाल आपसे पूछा जाता है कि डायनामाइट में क्या मौजूद होता है? तो वो होता है आपका नाइट्रोग्लिसरीन। उसके बाद नोबेल पुरस्कार की शुरुआत, बहुत ज़रूरी सवाल, ये हुई थी 1901 में और प्रत्येक वर्ष ये 10 दिसंबर को दिया जाता है नोबेल फाउंडेशन के द्वारा। देखिए, बहुत ज़रूरी सवाल जो एग्ज़ाम में पूछा जाता है, वो पूछा जाता है कि नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है। तो नोबेल पुरस्कार जो है आपका ये छह क्षेत्रों में दिया जाता है: भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, चिकित्सा, साहित्य, शांति और अर्थशास्त्र। Physics, chemistry, medicine, literature, peace और इकोनॉमिक्स। आपसे सवाल ये भी पूछा जाता है कि एक क्षेत्र में अधिकतम कितने लोगों को नोबेल पुरस्कार दिया जा सकता है? देखिए ये सवाल क्या है, ये कह रहा है कि एक क्षेत्र में एक वर्ष में मैक्सिमम आप कितने लोगों को पुरस्कार दे सकते हैं। उदाहरण के लिए भौतिक विज्ञान में 2020 में आप कितने लोगों को नोबेल पुरस्कार दे सकते हैं? तो अधिकतम दे सकते हैं आप हर क्षेत्र में तीन लोगों को। एक क्षेत्र में मैक्सिमम आप तीन लोगों को नोबेल पुरस्कार एक साल में दे सकते हैं। अब बात करते हैं एक कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स जो नोबेल पुरस्कार के रिलेटेड से रिलेटेड हैं। वो है, आपको सवाल आता आ सकता है कि जो अर्थशास्त्र जो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार दिया जाता है उसे देना कब से शुरू किया गया। देखिए, शुरुआत में 1901 से जब नोबेल पुरस्कार देना शुरू किए गए तो पहले पांच क्षेत्रों में दिया जाता था: भौतिक, रसायन, चिकित्सा, साहित्य और शांति। 1969 यानी कि उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार देना शुरू किया गया और नोबेल पुरस्कार अर्थशास्त्र को नोबेल स्मृति पुरस्कार भी कहा जाता है।
देखिए, 1974 से पहले मरणोपरांत भी नोबेल पुरस्कार दिए जाते थे, लेकिन 1974 यानी 1974 के बाद मरणोपरांत जो नोबेल पुरस्कार हैं वो बंद कर दिए गए। और द्वितीय विश्व युद्ध जब आपका चल रहा था उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच में, तो इस बीच में आपके 1940 से 1942 के बीच में किसी भी क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिए गए। देखिए एक बार फिर से, अर्थशास्त्र में जो नोबेल पुरस्कार देने की शुरुआत हुई वो ही उन्नीस सौ उनहत्तर में। 1974 के बाद मरणोपरांत नोबेल पुरस्कार देना बंद कर दिया गया और विश्व युद्ध जब चल रहा था तो उस अंतराल में 1940 से 42 के बीच में किसी क्षेत्र में भी नोबेल पुरस्कार नहीं दिए गए। हर एक सवाल बहुत ज़रूरी है। अगर आप पहली बार नोबेल पुरस्कार पर कोई वीडियो देख रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूंगी आप पेन कॉपी लेकर इनके इनकी क्वेश्चंस लिख लें कि क्वेश्चंस किस तरह के आपके आते हैं। फिर हम बात करते हैं कि भारत का योगदान या भारत को कितने नोबेल पुरस्कार मिले हैं अब तक। तो हम शुरुआत करते हैं महात्मा गांधी से। आपको सवाल आ सकता है कि महात्मा गांधी को नोबेल पुरस्कार कब मिला है? तो महात्मा गांधी जी को नोबेल पुरस्कार कभी नहीं मिला है। हालांकि उन्हें नामित किया गया पांच बार, उन्नीस सौ सैंतीस, अठतीस, उनतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस और अड़तालीस में, लेकिन उन्हें नोबेल पुरस्कार नहीं मिला गया। 1948 में जब उन्हें नामित किया गया था तो उस समय उनकी मृत्यु हो गई थी और उस वर्ष शांति के क्षेत्र में किसी को भी नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया था। एक और चीज जो आपसे डिस्कस करना चाहती थी पर रह गई, वो ये है कि आपसे पूछा जा सकता है सवाल कि भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन सा देश देता है। तो हमें मालूम है कि अल्फ्रेड नोबेल कहाँ के रहने वाले थे, स्वीडन स्टॉकहोम के रहने वाले थे। तो जो भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, चिकित्सा, साहित्य और अर्थशास्त्र है, इन पांच क्षेत्रों में जो नोबेल पुरस्कार दिया जाता है वो दिया जाता है स्वीडन स्टॉकहोम द्वारा। जैसे कि भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान के लिए देता है स्वीडिश एकेडमी ऑफ साइंस, चिकित्सा के लिए स्टॉकहोम फैकल्टी ऑफ मेडिसिन, साहित्य के लिए स्वीडिश एकेडमी ऑफ लिटरेचर और अर्थशास्त्र के लिए भी आपका स्वीडन ही नोबेल पुरस्कार देता है। अगर हम बात करें शांति पुरस्कार की, तो स्वीडन का एक पड़ोसी देश है, वो है आपका नॉर्वे। नॉर्वे और नॉर्वे की राजधानी है आपकी ओस्लो।
नॉर्वे, और नॉर्वे की राजधानी है ओस्लो। ये आपका शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार देता है। आपको सवाल आएगा कि शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन सा देश देता है। ऑप्शन दो तो जाहिर सी बात है इरेलीवेंट होंगे, दो होंगे स्वीडन और नॉर्वे। तो शांति के लिए देता है आपका नॉर्वे। ये छोटे छोटे सवाल हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। आगे चलते हैं। तो हम बात कर रहे थे भारत की स्थिति नोबेल पुरस्कार से संबंधित। हमने बात किया महात्मा गांधी को नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है, तो हम बात करेंगे अब उन भारतीयों की, चाहे वो भारतीय मूल के हों या फिर वो बाहर से आकर भारत में बसे हों, मतलब जो भी भारतीय हैं जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है। तो पहले भारतीय जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला वो थे आपके रविंद्रनाथ टैगोर, और उन्हें आपका नोबेल पुरस्कार मिला था 1913 में। साहित्य लिटरेचर के लिए कौन सी बुक थी उनकी? गीतांजलि के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था 1913 में। रविंद्र रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में आप जानते ही हैं, वो एक महान कवि, लेखक, चित्रकार, संगीतकार थे और उनका पेन नेम था भानु सिंघा ठाकुर या आप भौनिता, भौनिता था उनका पेन नेम। देखिए, रविंद्रनाथ टैगोर से संबंधित और भी कुछ सवाल हैं, उन्हें भी हम साथ ही में डिस्कस कर लेते हैं। एक ज़रूरी सवाल आपसे पूछा जाता है कि शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? तो शांति निकेतन की स्थापना भी की थी आपकी रविंद्रनाथ टैगोर ने। और शांति निकेतन है कहाँ पर? ये आपका पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल में शांति निकेतन पश्चिम बंगाल में। और यहीं पर ही रविंद्रनाथ टैगोर ने विश्व भारती यूनिवर्सिटी की स्थापना भी की थी। उसके अलावा एक जो बहुत ज़रूरी सवाल है जो हर भारतीय जानता है कि राष्ट्रगान की जो रचना है वो किसने की थी? वो भी की थी आपकी रविंद्रनाथ टैगोर ने। भारत का राष्ट्रगान और साथ ही साथ बांग्लादेश का राष्ट्रगान भी, अमार सोनार बांग्ला, उसकी रचना भी रविंद्रनाथ टैगोर ने ही की थी। आपसे सवाल पूछा जाता है कि राष्ट्रगान सबसे पहले कब गाया गया था? तो राष्ट्रगान जो है आपका सबसे पहले 1911 में गाया गया था। कहाँ पर? कलकत्ता अधिवेशन में। 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में सबसे पहले राष्ट्रगान गाया गया था। साथ ही साथ बात कर लेते हैं राष्ट्रगीत की। राष्ट्रगीत आपका बंकिम चंद्र चटर्जी ने इनकी रचना की है और ये पहली बार कलकत्ता अधिवेशन में ही गाया गया था, लेकिन अठारह सौ छियानवे के कलकत्ता अधिवेशन में। राष्ट्रगान 1911 के और राष्ट्रगीत अठारह सौ छियानवे के कलकत्ता अधिवेशन में।
देखिए, ये बात आप जानते ही होंगे कि रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि दी गई थी। नाइटहुड की उपाधि दी गई थी, तो ये नाइटहुड, नाइटहुड की उपाधि उन्हें किसने दी थी? ये दी थी अंग्रेजों के द्वारा दी गई थी और ये उन्होंने वापस लौटा दी थी कब? 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला कांड के होने के बाद उन्होंने अपनी नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी। एक सवाल और आ जाता है कि रविंद्रनाथ को, रविंद्रनाथ टैगोर जी को गुरुदेव कहा गया किसके द्वारा? तो महात्मा गांधी ने उन्हें पहली बार गुरुदेव कहा था। महात्मा गांधी ने रविंद्रनाथ टैगोर को पहली बार गुरुदेव कहा था और रविंद्रनाथ टैगोर जी ने महात्मा गांधी को पहली बार महात्मा कहा था। ये सवाल भी जरूरी है आपका। तो ये थे रविंद्रनाथ टैगोर। 1913 में इन्हें साहित्य के लिए पुरस्कार मिला, नोबेल पुरस्कार, अपनी पुस्तक गीतांजलि के लिए। शांति निकेतन पश्चिम बंगाल में, राष्ट्रगान भारत और बांग्लादेश का। आगे चलते हैं। दूसरा जो नोबेल पुरस्कार है वो मिला है चंद्रशेखर वेंकटरमन को 1930 में फिजिक्स के क्षेत्र में। और ये उन्हें क्यों मिला था? ये उन्हें मिला था रमन प्रभाव के लिए, रमन इफेक्ट के लिए। रमन इफेक्ट जो इन्होंने दिया था वो दिया था इन्होंने 28 फरवरी 1928 को, और उसी, इसी के लिए उन्हें 1930 में नोबेल पुरस्कार मिला। और 28 फरवरी को इसीलिए हम मनाते हैं अपना विज्ञान दिवस। तो 1930 में चंद्रशेखर वेंकटरमन को फिजिक्स में रमन प्रभाव के लिए नोबेल पुरस्कार मिला। और विज्ञान दिवस 28 फरवरी को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 28 फरवरी 1928 को रमन प्रभाव दिया गया था सीवी रमन के द्वारा। सीवी रमन को पहला भारत रत्न भी मिला है। पहला भारत रत्न जो कि तीन लोगों को मिला था, उनमें से एक आपके सीवी रमन भी थे। बाकी दो कौन थे? राजगोपालाचारी और सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो अ, नोबेल पुरस्कार पाने वाले दूसरे भारतीय और पहला भारत रत्न पाने वाले भारतीय वो थे चंद्रशेखर वेंकटरमन। चलते हैं आगे। हरगोविंद खुराना, इन्हें मिला था 1968 में चिकित्सा के क्षेत्र में, और चिकित्सा के क्षेत्र में इन्हें जेनेटिक्स के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। उसके बाद चौथे नंबर पे मिला था मदर टेरेसा को। मदर टेरेसा को मिला था 1979 में शांति यानी कि पीस के लिए, और ये युगोस्लाविया की रहने वाली थी। ये उन्नीस सौ उनतीस में भारत आ गई थी और इन्होंने कलकत्ता में अपना मिशनरी ऑफ चैरिटी की शुरुआत की थी। आगे देखते हैं, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को उन्नीस सौ तिरासी में भौतिकी यानी कि फिजिक्स के लिए नोबेल पुरस्कार मिला। ये जो फिजिक्स के लिए नक्षत्र के ऊपर जो इन्होंने कार्य किया था उसके लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। उसके बाद मिला अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ अट्ठानवे में अर्थशास्त्र का नोबेल वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए। देखिए आपको सवाल क्या पूछा जाता है, सवाल आपको पूछा जाता है कि नोबेल पुरस्कार सबसे पहले किस भारतीय को मिला? जानते हैं हम रविंद्रनाथ टैगोर को। आपसे पूछा जा सकता है कि भौतिकी के लिए सर्वप्रथम किसको नोबेल मिला? चंद्रशेखर वेंकटरमन को। आपको पूछा जा सकता है शांति के लिए किस भारतीय को पहला नोबेल पुरस्कार मिला? तो वो मदर टेरेसा को मिला। अर्थशास्त्र के लिए अमर्त्य सेन को मिला। आगे चलते हैं, वी एस नायपॉल, इन्हें 2001 में साहित्य लिटरेचर के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। वी एस नायपॉल की बुक आप जानते होंगे, इनकी बड़ी फेमस बुक है, उसका नाम है इन अ फ्री स्टेट। इसी के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला और इसी के लिए इन्हें मैन बुकर पुरस्कार मिला था, जो कि साहित्य के क्षेत्र में नोबेल के बाद सबसे बड़ा पुरस्कार है। तो पहले भारतीय जिन्हें मैन बुकर प्राइज मिला था वो थे बी एस नायपॉल, और इन अ फ्री स्टेट जो इनकी बुक है उसके लिए इन्हें मैन बुकर प्राइज मिला था और इसी बुक के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला है। आगे देखते हैं, वेंकटरमन रामाकृष्णन वो आठवें भारतीय थे जिन्हें 2009 में रसायन विज्ञान यानी कि केमिस्ट्री के लिए नोबेल पुरस्कार मिला राइबोसोम के थ्री डी स्ट्रक्चर के लिए। आगे है कैलाश सत्यार्थी, इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था 2014 में शांति यानी कि पीस के लिए, और इनके साथ साथ मलाला यूसुफजई को भी नोबेल पुरस्कार मिला था शांति के लिए, और बाल अधिकारों के लिए लड़ते हैं ये, और 1980 में इन्होंने बचपन बचाओ आंदोलन भी शुरू किया था। और जो सबसे लेटेस्ट यानी कि 2019 में जिस भारतीय को नोबेल पुरस्कार मिला है वो मिला है अभिजीत बनर्जी को अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में। और इनके कार्य वैश्विक गरीबी के लिए, एलिविएटिंग ग्लोबल पॉवर्टी के लिए। तो ये थे वो 10 भारतीय जिन्हें विश्व के स-, विश्व का सर्वोच्च पुरस्कार मिला है। तो पहले थे आपके रविंद्रनाथ टैगोर और जो अभी लेटेस्ट हैं आपके वो है अभिजीत बनर्जी। तो इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं आपसे नोबेल पुरस्कार के बारे में। इसके अलावा नोबेल पुरस्कार में अगर आपको करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस अगर आपके सिलेबस में हैं तो वो पूछा जा सकता है कि 2019 में किस क्षेत्र में किन किन लोगों को नोबेल पुरस्कार मिले हैं, तो वो देख लेते हैं।
नोबेल पुरस्कार जो फिजिक्स के लिए मिला है वो मिला है James Peebles, Michael Mayer, Didier Queloz को। रसायन विज्ञान के लिए मिला है John B Goodenough, M Stanley Whittingham, Akira Yoshino को। भौतिकी के लिए मिला है, सॉरी, साहित्य के लिए मिला है पीटर हैंके को। शांति के लिए मिला है अबी अहमद अली को। अबी अहमद अली ये इथियोपिया के प्राइम मिनिस्टर हैं और इन्होंने जो काम किया शांति और इंटरनेशनल कॉपरेशन के लिए, उसके लिए इन्हें शांति पुरस्कार मिला है, क्योंकि इनके कन्फ्लिक्ट्स या आप कहें मतभेद चल रहे थे अपने पड़ोसी देश एरिट्रिया के साथ। ये खुद रहने वाले हैं कहाँ के? इथियोपिया के। इथियोपिया के, और इनके कन्फ्लिक्ट्स किसके साथ चले हैं? एरिट्रिया के साथ। ये जो सवाल है ये अभी जो फरवरी के महीने में कमीशन था उसमें पूछा गया था कि अबी अहमद अली जो हैं वो किस देश से संबंध रखते हैं या फिर उनके कन्फ्लिक्ट किस कंट्री के साथ चले हुए थे। तो ये इथियोपिया के हैं खुद और इनके कन्फ्लिक्ट जो चले थे, मतभेद जो चले थे वो एरिट्रिया देश के साथ चले थे और उसी के लिए इन्हें जो शांति और इंटरनेशनल कॉपरेशन के लिए इन्हें शांति पुरस्कार मिला है अबी अहमद अली को। आगे देखते हैं, अर्थशास्त्र पे मिला है आपका अभिजीत बनर्जी को। अभिजीत बनर्जी, एस्थर डफ्लो को और माइकल क्रैमर को। इसके अलावा चिकित्सा का हमने शायद स्किप कर दिया है पीछे। चिकित्सा में मिला है William G Kaelin junior, sir Peter J Ratcliffe और ग्रेग एल सेमेंजा को। तो ये थे आपके करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस कि 2019 में किस किस व्यक्ति को किस किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिले हैं। तो ये आप स्क्रीनशॉट करके रख सकते हैं। अगर करंट अफेयर के लिए आपको सिलेबस में ये पढ़ने हैं तो आप यहीं से डायरेक्ट स्क्रीनशॉट करके ले सकते हैं और इन्हें पढ़ सकते हैं। तो ये थे आपके नोबेल पुरस्कार से संबंधित क्वेश्चंस। मैक्सिमम क्वेश्चंस मैंने आपसे डिस्कस कर लिए हैं। अगर कुछ मिस कर दिया हो मैंने तो मैं अगले वीडियो में उसको अपडेट कर दूंगी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, ShiWaliQ Pragati, हमारे वीडियोस को देखें, लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। तो जल्द ही हाजिर होंगे नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।